Hello friend, welcome to Vajirao Reddy institute. Today analysis के आज के अंक में हम 13 अप्रैल 2024 के प्रमुख समाचारों को, दो प्रमुख समाचारों को देखेंगे, जिसमें से पहला समाचार ये है कि एक न्यूज़ है द इंडियन एक्सप्रेस में कि स्विट्जरलैंड रूस यूक्रेन को युद्ध को समाप्त करने या उसमें शांति स्थापित करने को लेकर जो है एक शांति पहल या शांति प्रयास कर रहा है जून में, और इसमें कहीं ना कहीं भारत की भूमिका महत्वपूर्ण है। तो इसको देखेंगे क्योंकि रूस यूक्रेन युद्ध एक प्रमुख जियो स्ट्रेटेजिक संघर्ष है, भू राजनीतिक संघर्ष है। उस, उसका प्रभाव न केवल रूस यूक्रेन के करीबी देशों बल्कि पूरी दुनिया के देशों में, खासतौर से ग्लोबल साउथ के देशों पर पड़ रहा है, तो उसको हमें देखना पड़ेगा। दूसरा ये है कि यह भारत की आगे आने वाली जो महत्वाकांक्षा है, वैश्विक स्तर पे जो नेतृत्वकर्ता, खासतौर से जो ग्लोबल साउथ का नेतृत्वकर्ता भारत अपने को मानता है और जो Bharat United Nation Security Council में स्थायी सदस्यता चाहता है सुरक्षा परिषद में, उसको लेकर भी ये महत्वपूर्ण है। दूसरा समाचार जो है वो एक तरह से इन्वायरमेंट, इकोलॉजी, साइंस टेक से कंबाइंड में जुड़ा हुआ है, क्योंकि हमारे Indian Institute of Science Bengaluru के वैज्ञानिकों की एक शोधकर्ताओं की एक टीम ने पानी से जुड़ी हुई या प्लास्टिक के पर्यावरण से पर्यावरण पर्यावरण सॉरी पानी के प्रदूषण या प्लास्टिक प्रदूषण से जुड़े हुए एक बहुत बड़ी समस्या जो कि पानी में घुलनशील माइक्रोप्लास्टिक की समस्या है, उसको दूर करने को लेकर <coughs> एक नए हाइड्रोजेल बनाया है, जो कहीं ना कहीं पानी में पाए जाने वाले जो महत्वपूर्ण जो जो बहुत ज़्यादा कॉमन माइक्रोप्लास्टिक हैं, उनको उन पर जो है 90 परसेंट से लेके तिरानवे परसेंट से लेके एक पे पंचानवे परसेंट, एक पे तिरानवे परसेंट जो है वो कारगर है। और इससे कहीं ना कहीं ये माइक्रोप्लास्टिक जो पानी में घुलनशील है उसकी समस्याओं को रोकने में ये मददगार हो सकता है। ठीक है, तो आइए चलिए, और हाँ इसके साथ ही इसी पर पांच प्रश्न आधारित रहेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिसके बारे में हम सिर्फ चर्चा कर देंगे, उसको आंसर आपको खुद को देने होते हैं। तो आइए चलिए देखते हैं, पहला समाचार देखते हैं। ये स्विट्जरलैंड की विदेश हैं और ये यूक्रेन की राष्ट्रपति हैं। ये स्विट्जरलैंड जो है रूस यूक्रेन युद्ध के संदर्भ में एक शांति का पहल कर रहा है। ये काफी समय से भी कर रहा है, इसके पहले भी एक दो पहल वो 2022 में भी कर चुका था जब युद्ध हुआ था उसके कुछ दिन बाद यूक्रेन के रिकवरी को लेकर। अभी जो दावोस का सम्मेलन हुआ है कुछ दिन आ, मतलब पिछले जो है कुछ महीनों में, वहां पे भी आ, आ, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों का एक सम्मेलन हुआ था, उसको भी वो आयोजित कर चुका है दावोस में, उसी एक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम सम्मेलन के साथ ही जो है। और अब जो है अपने यहाँ एक अंतर्राष्ट्रीय शांति सम्मेलन रूस यूक्रेन युद्ध को कर रहा है, जिसमें 120 से ज्यादा राष्ट्राध्यक्षों, शासनाध्यक्षों को शामिल होने की बात है। तो ऐसे में इसको हम देखेंगे कि इसकी पृष्ठभूमि क्या है और स्विट्जरलैंड ही ये क्यों कर रहा है, क्योंकि स्विट्जरलैंड का मध्यस्थता का, संघर्षों के बीच मध्यस्थता का उसका एक बहुत लंबा इतिहास रहा है। जाम आमतौर पर स्विट्जरलैंड न्यूट्रल स्थिति में रहा है। आमतौर पर क्यों कह रहे हैं, क्योंकि रूस यूक्रेन युद्ध में कहीं ना कहीं स्विट्जरलैंड यूक्रेन की तरफ झुका हुआ दिखाई दे रहा है। ये यूक्रेन के लेकर इस शांति सम्मेलन में यूक्रेन को एक संदर्भ में एक थोड़ी सी कमी है, क्योंकि अमूमन वो न्यूट्रल रहा है, लेकिन यूक्रेन रूस के मामले में वो पश्चिमी देशों का या यूरोपीय कंट्रीज के साथ वो झुका हुआ देख रहा है। ठीक है, और ऐसे में फिर भारत की भूमिका हो जाती है। तो इस सम्मेलन के लक्ष्य को समझेंगे और उसमें फिर रूस, भारत, रूस और यूक्रेन की आ, का जो क्यों लाया जा रहा है और भारत के लिए रूस यूक्रेन युद्ध को शांत कराने में भारत की क्या भूमिका है, इसको देखेंगे, या भारत के लिए उसका क्या महत्व है, ये हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आइए चलिए देखते हैं चर्चा में क्यों है। तो चर्चा में इसलिए है कि रूस, रूस यूक्रेन युद्ध है अब अपने तीसरे वर्ष में प्रवेश कर गया है। 22 फरवरी में, फरवरी 2022 से ये शुरू हुआ था और इसके बाद ये 23 हो गया, 24 हो गया, फरवरी बीत गई और ये तीसरा साल शुरू हो गया है। और अभी तक उस युद्ध में कोई शांति के स्तर पे कोई बहुत ज्यादा या कुछ भी नहीं हुआ, एक तरह से कह सकते हैं कुछ भी नहीं हुआ है। और यूक्रेन का लगभग एक, एक पांचवा हिस्सा यानी वन फिफ्थ हिस्सा जो है रूस के कब्जे में है। और भी कई सारी चीजें हैं, देखा जाए तो एक बड़ा ये मुद्दा है जिसके कारण कहीं ना कहीं पूरे यूरोप की अर्थव्यवस्था, वहां का ऊर्जा तंत्र दुष्प्रभावित हो रहा है और इसमें कोई आगे बात नहीं बढ़ रही है। इसको लेकर जो है रूस जो है, अरे सॉरी स्विट्जरलैंड इटली में जो 13 से 15 जून को G7 शिखर सम्मेलन होगा, उसके तुरंत बाद 15 से 16 जून को उसका बर्जनस्टॉक, स्विट्जरलैंड का शहर है, रिसॉर्ट शहर, उसमें रूस यूक्रेन युद्ध के संदर्भ में एक शांति सम्मेलन की मेजबानी जो है स्विट्जरलैंड करना चाहता है। और स्विट्जरलैंड जो सम्मेलन में मेजबानी करना चाह रहा है, उसमें चाहता है कि भारत भी इस सम्मेलन में भाग ले, जिसमें राष्ट्राध्यक्षों, शासनाध्यक्षों के स्तर पर लगभग 120 देशों को आमंत्रित किया जाएगा। तो ये जो सम्मेलन हो रहा है, इस सम्मेलन में यूक्रेन भी चाहता है कि भारत भाग ले और स्विट्जरलैंड भी चाहता है कि भारत इसमें भाग ले, क्योंकि उसको भारत की स्थिति रूस-यूक्रेन युद्ध में उन कुछ देशों में है जिसका, जिसने बड़ा बैलेंस अप्रोच रखा है। हालांकि भारत ने कई मुद्दों पर जो है देखा जाए तो वह रूस के साथ उसकी निकटता ज्यादा दिखी गई है, इसलिए शुरू-शुरू में जो है यूक्रेन ने भारत के विरुद्ध काफी आलोचनात्मक लहजे का भी प्रयोग किया है, लेकिन बाद में यूक्रेन को भी समझ में आ गई हकीकत। और जो उसके विदेश मंत्री अभी भारत दौरे पर आए थे तो उन्होंने भारत के सम्मान में बड़े सारे कसीदे गढ़े हैं और उन्होंने आह्वान किया है कि भारत इस मुद्दे को हल करे। और जो यूक्रेन की, हालांकि जब यूक्रेन कहेगा तो यही कहेगा कि हमारी बातों को मनवाए रूस से, लेकिन वो चाहता है कि भारत, यूक्रेन चाहता है कि भारत रूस और यूक्रेन के युद्ध को समाप्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करे। ठीक है, इसलिए चर्चा में हमारे लिए है। यह देखना अब बस यह है कि जब ये सम्मेलन हो रहा है तो इसमें से ये शांति सम्मेलन में कि रूस के राष्ट्रपति आते हैं कि नहीं आते हैं, अमेरिका के राष्ट्रपति आते हैं कि नहीं आते हैं, अमेरिका के राष्ट्रपति क्योंकि चुनाव होने वाला है तो चुनाव प्रचार में बिजी रहेंगे तो वो आएंगे कि नहीं आएंगे, रूस के राष्ट्रपति आते हैं या नहीं आते हैं। हालांकि स्विट्जरलैंड का कहना है कि रूस की ये अभी जो शुरुआती वो सम्मेलन हो रहा है ये एक पहला चरण है, इसके और भी कई चरण रहेंगे। अगर रूस के राष्ट्रपति पहली बार में नहीं भी आते हैं फिर भी इसमें एक सा माहौल बना सक, बनाया जा सकता है कि आगे रूस इसमें शामिल हो सके। और दूसरी बात है कि चीन के राष्ट्रपति इसमें आते हैं कि नहीं, जिसका झुकाव पूरी तरह से देखा जाए तो रूस के खेमे के साथ है। तो ये सारे कुछ प्रश्न हैं जिनके लिए ये चर्चा में है। पृष्ठभूमि की बात करें तो देखिए, यह पहल जो की जा रही है, स्विट्जरलैंड ने यह पहल की है, वह यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की के अनुरोध पर की है, जिन्होंने 15 जनवरी को स्विट्जरलैंड की बर्न दौरा करके कहा था कि यह सम्मेलन बुलाया जाए। और स्विस सरकार ने कहा था कि अंतर्राष्ट्रीय कानूनों और संयुक्त राष्ट्र चार्टर के आधार पर यूक्रेन के लिए व्यापक, न्याय संगत और स्थायी शांति प्राप्त करने के लिए तरीकों पर उच्च स्तरीय बातचीत के लिए मंच प्रदान करना चाहिए। ये उसका विचार था। स्विस सरकार से उन्होंने कहा था कि अंतर्राष्ट्रीय कानून और चार्टर के अनुसार, यानी एक मंच मिले जहां पे यूक्रेन के मुद्दे को उठाया जा सके। इसी को लेकर जो है इस सम्मेलन, इसी को लेकर यह सम्मेलन हो रहा है। तो यह सम्मेलन का लक्ष्य क्या है? जो अभी चार्टर का लक्ष्य देखे थे कि इस लक्ष्य के अनुकूल ढांचे की एक आम समझ और शांति प्रक्रिया के लिए एक ठोस रोड मैप बनाना, इसका जो सम्मेलन हो रहा है उसका लक्ष्य है कि जो आगे होने वाला है कि शांति स्थापित हो जाए, उसके लेकर जो रोड मैप बनाना है या शांति प्रक्रिया स्थापित करनी है, उसकी शुरुआत यहां से होने की उम्मीद की जा सकती है। स्विट्जरलैंड इससे पहले भी जुलाई 2022 में यूक्रेन रिकवरी कॉन्फ्रेंस कर चुका है। याद है फरवरी 2022 में युद्ध ही शुरू हुआ था और जुलाई 2022 में उसने यूक्रेन रिकवरी कॉन्फ्रेंस किया था। और इस साल की शुरुआत में दावोस में एक राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की बैठक की मेजबानी भी स्विट्जरलैंड कर चुका है। तो अब यह प्रश्न है कि स्विट्जरलैंड से उम्मीद क्यों की जा रही है? क्योंकि स्विट्जरलैंड का एक इतिहास रहा है मध्यस्थता का। स्विट्जरलैंड को जो देखा जाए कि वो एक न्यूट्रल देश माना जा, <coughs> माना जाता है और वह ज्यादातर अंतर्राष्ट्रीय पचड़ों में नहीं पड़ा। इवन दैट यूरोप में दो विश्व महायुद्ध हुए, उसमें भी स्विट्जरलैंड कह सकते हो कि भागीदार नहीं रहा, भागीदार रहा लेकिन वार्ताकार के नाते रहा है, उसमें युद्धकर्ता या किसी एक पक्ष का शामिल नहीं रहा है। ये यूक्रेन की, अरे सॉरी स्विट्जरलैंड की ये विशेषता रही है। उसकी यही विशेषताएं उसके कई सारे अंतर्राष्ट्रीय संघर्षों में मध्यस्थ के रूप में उसकी भूमिका को निर्धारित करता है। तो जैसे कुछ देखें कि तटस्थता की नीति जो है स्विट्जरलैंड की विदेश नीति का, न्यूट्रलिटी स्विट्जरलैंड की विदेश नीति का एक मूलभूत सिद्धांत है। और इसने दो विश्व युद्धों के दौरान सुरक्षा शक्ति, यानी जब दो वार्ता होती है तो कोई तीसरा रहता है ना कि हाँ भाई ठीक है आओ हम बात करेंगे, कहीं ना कहीं बात होती है, तो वो सुरक्षा शक्ति की उन दोनों के बीच में इनर्ट रूप में काम करता है, वो <coughs> के रूप में कार्य किया। और द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान लगभग 200 सुरक्षात्मक शक्ति जनादेश जो मैंडेट है उसको इसने धारण किया था कि दो देश, शत्रु देशों के बीच में बातचीत को लेकर ये इसने 200 किया था द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान। 1971 और 1976 के बीच स्विट्जरलैंड ने पाकिस्तान में भारत और भारत में पाकिस्तान के हितों का प्रतिनिधित्व किया था। यानी जो वार्ता हो रही थी अगर वो पाकिस्तान में हो रही है तो स्विट्जरलैंड भारत की तरफ से कर रहा था, और अगर भारत में हो रही है तो स्विट्जरलैंड पाकिस्तान की तरफ से वार्ता कर रहा था, उसके हितों के प्रतिनिधित्व कर रहा था। यानी ये सब चीजें क्यों बता रहे हैं, ये बता रहा है कि स्विट्जरलैंड का यही इतिहास रहा है। इसी तरह से स्विट्जरलैंड सऊदी अरब, ईरान, ईरान अमेरिका, रूस, जॉर्जिया जैसे जो परंपरागत शत्रु देश हैं उनके बीच में भी ये क्या करता रहा है, सुरक्षा शक्ति के रूप में बात करता रहा है। साथ ही में ये अंतर्राष्ट्रीय संघर्षों में भी, जैसे जो देशों के अंदर संघर्ष होता रहा है वहां भी, भी इसने भूमिका निभाई है। जैसे कोलंबो में सरकार और लिट्टे के बीच में, तमिल ईलम के बीच में मेजबानी की थी, नेपाल में की थी, मध्य पूर्व में भी शांति स्थापना की काम की थी। यहां तक कि जो दावोस सम्मेलन स्विट्जरलैंड में होता है उस सम्मेलन को शांति वार्ता के पहल के रूप में किया जाता है। ईस्ट जर्मनी वेस्ट जर्मनी के मिलन को लेकर रूप में इसको देखा जाता रहा है कि वहां पे हुआ था। और जो अफ्रीका में, जो दक्षिणी अफ्रीका में जो रंग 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 भेद वाली नीति थी और उसके बाद जो वहां के नेल्सन मंडेला और वहां की जो सरकार थी उनमें जो बातचीत की प्रक्रिया शुरू की थी वो भी दावोस में, जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में ही हुआ था, लेकिन उसमें भी दावोस में कहाँ है, स्विट्जरलैंड में। तो स्विट्जरलैंड अपनी ये भूमिका निभाता रहा है। लेकिन ये इसकी जो न्यूट्रल न्यूट्रलिटी की जो नीति है, जो उसका भी ये सब करने में उसे मददगार देता रहा है, वह थोड़ा ब्रेक हुआ है रूस-यूक्रेन युद्ध के दौरान, क्योंकि स्विट्जरलैंड यूक्रेन की ओर झुक गया है और रूस के खिलाफ पश्चिमी प्रतिबंध व्यवस्था में शामिल हो गया है। यानी कि पश्चिमी देशों ने जो रूस पर प्रतिबंध लगाया है उसमें स्विट्जरलैंड भी शामिल हो गया। इसलिए इस बार स्विट्जरलैंड के लिए ये शांति वाला मध्यस्थता का प्रयास करना उसके लिए थोड़ा मुश्किल हो जा रहा है। ऐसे में पहले देख लेते हैं कि ये जो सम्मेलन हो रहा है इसका लक्ष्य क्या है। लक्ष्य यही है कि शांति स्थापित हो जाए, ठीक है। और शांति स्थापित जब मैंने एक बार पढ़ाया था हमास इजराइल संघर्ष, चलो वो पुरानी चीजें हो गई, नया बता देता हूं। जब भी कोई संघर्ष हो रहा होता है, आप अपने जीवन पर भी देखिए, जब आप किसी से कोई विवाद हो रहा होता है, लड़ाई तक न भी पहुंचे, तो विवाद शांत कैसे होता है? या तो दोनों पक्ष अपनी अपनी बात जो है अपनी अपनी बात को थोड़ा थोड़ा सा पीछे हट जाए, या तो कोई एक पक्ष अपनी गलती को मान ले वो शांत हो जाए, या तो कोई भी, या तो कोई एक पक्ष अगर लड़ाई हो रही है तो एक पक्ष इतना हावी हो जाए कि दूसरा पक्ष इस स्थिति में न हो कि उसकी बात का विरोध कर पाए। यानी जो संघर्ष के बिंदु हैं, जब तक वो नहीं समाप्त होते हैं तब तक संघर्ष चलता रहता है, या अपने अपने उद्देश्यों में जब अगर देशों द्वारा, अगर देशों के मध्य हो तो अपने अपने उद्देश्यों में अगर परिवर्तन नहीं होता है तो ये नहीं चलता है। तो इसीलिए इसका लक्ष्य है कि शांति स्थापना करना, और शांति स्थापना में सम्मेलन में राष्ट्रपति पुतिन के बिना कहा जा रहा है कि आयोजित किया जाता है तो इसकी सार्थकता को लेकर कुछ संदेह है। यानी ये जो सम्मेलन हो रहा है इसमें राष्ट्रपति पुतिन आएंगे कि नहीं, कुछ लोगों को लग रहा है जब पुतिन ही नहीं आएंगे तो ये कैसे चलेगा। लेकिन इस सम्मेलन स्विट्जरलैंड का कहना है कि ये तो एक शुरुआत है, इसमें हम वैश्विक स्तर पर एक माहौल बनाएंगे और एक ऐसा प्लेटफॉर्म देंगे कि रूस और यूक्रेन के बीच ऐसे साझा बिंदु लाएंगे कि दोनों लोग इसमें बातचीत कर सकें। और यही बात देखिए, स्विस परिसंघ के अध्यक्ष वियोलो एमहर्ड ने फरवरी में कहा था कि रूस के पहले दौर की चर्चा में भाग लेने की संभावना नहीं है। सम्मेलन केवल एक प्रक्रिया की शुरुआत होने की उम्मीद है और चर्चा और युद्ध के पाठ्यक्रम के आधार पर रूस बाद में चरण में इसमें शामिल हो सकता है। ठीक है, इसमें जैसे यू, यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की ने 10 सूत्री फार्मूला दिया था और उस पर से भारत से भी मांग की थी। उनका यह है कि जो वही पहले है उसको ज्यादा है, हालांकि उसका जो है रूस ने तुरंत कहा कि ये कोई नॉन स्टार्टर पॉइंट है ही नहीं, इस पे तो बात ही नहीं हो सकता है। आज के समाचारों में भी यह है कि रूस कह रहा है कि अगर बातचीत करना है तो वो जहां से युद्ध शुरू होने के पहले जो बातें हुई थी वहीं से शुरुआत होगी। यानी अभी अपने अपने देश अपने अपने जो है स्टैंड रख रहे हैं। यूक्रेन कह रहा है कि पूरी तरह से वापस 10 सूत्री है, उसमें यह है कि रूस वापस चले जाए, यूक्रेन को छोड़ के वापस चला जाए, जो युद्धबंदी हैं और सारी चीजें हैं। और रूस कह रहा है कि नहीं, जो पहले था उसको और बहुत सारी चीजें परिवर्तित हो गई हैं, उस परिवर्तन के आधार पे हमें ध्यान रखना है। इसलिए ये सम्मेलन तुरंत कोई बहुत करासमात, कर, करिश्मा कर देगा ऐसा तो उम्मीद किसी को भी नहीं है, स्विट्जरलैंड को ही नहीं है, यूक्रेन को भी नहीं है, रूस को भी नहीं है। लेकिन हाँ, एक शुरुआत हो सकती है जहां से ये प्रक्रिया शुरू हो सकती है। यहां तक तो चलो नॉर्मल है। हम यहां पे समझेंगे कि ये जो भारत, रूस और यूक्रेन की बात क्यों हो रही है, क्योंकि देखिए अभी देखा देखा गया था कि स्विट्जरलैंड का कहीं ना कहीं जो न्यूट्रलिटी वाली भाव है वो उस पे जो है शक है किसको, दुनिया को है, क्योंकि वह रूस के, दुनिया को भले ना हो लेकिन ये तो है ही है कि रूस पे जो कोई एक पक्ष ने, पश्चिमी देशों ने जो प्रतिबंध लगाया था उसका जो है वो क्या कर रहा है, सहयोग कर रहा है या उसमें भी वो भागीदार है। ऐसे में रूस के लेकर, स्विट्जरलैंड को के न्यूट्रलिटी को ले, लेकर रूस उतना आसन्वित नहीं है। तो अब स्विट्जरलैंड क्या कर रहा है कि उसकी जो ये इमेज डेंट हुई है या उसको लग रहा है कि वो ऐसा सक्षम नहीं हो पाएगा, तो वो रूस के जो करीबी देश है, ब्रिक्स कंट्री, ब्राजील है, इंडिया है, साउथ अफ्रीका है, जो है चाइना है, इनके साथ जो है, इनके लोगों के साथ वो मिल रहा है, खासतौर से भारत और चीन। चीन से इसलिए क्योंकि चीन रूस के साथ लिमिटलेस पार्टनरशिप की बात करता है, तो हो सकता है कि वो ज्यादा उसको समझा सके। भारत इसलिए क्योंकि भारत अमेरिका के साथ भी अच्छा उसका संबंध है और रूस के साथ भी भारत ने अपने संबंधों को बनाए रखा है। और देखा जाए तो ये रूस इतना लंबा युद्ध चला ही इसलिए सका क्योंकि उस जो भी प्रतिबंध था, खासतौर से उसके ऊर्जा आयात को भारत के एक पहल ने उसको निष्फल बना दिया। ये चाहे कोई कहे न कहे, लेकिन ये बात पश्चिमी देशों को लगता है कि भारत के उस पहल ने उसको निष्फल बना दिया। इसको लेकर शुरू में पहले आलोचना भी की गई थी, लेकिन बाद में उस हकीकत को समझ के किए कि अगर अब इसको शांत करना है तो भारत को साथ लेना पड़ेगा, इसीलिए इसमें भारत की बात आ रही है। और देखिए जो वहां की वो हैं स्विट्जरलैंड की, वो 5 फरवरी को नई दिल्ली में विदेश मंत्री एस जयशंकर के साथ शिखर सम्मेलन पर चर्चा की थी, स्विट्जरलैंड के जो विदेश मंत्री हैं। और स्विट्जरलैंड पहले ही कहा था कि वे ब्रिक्स देशों ब्राजील, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका की भागीदारी को महत्वपूर्ण मानते हैं। और कैसिस ने चीन की भी यात्रा की थी। और फरवरी 2022 में युद्ध छिड़ने के बाद से भारत रूस और यूक्रेन के बीच कूटनीतिक डोर पर मतलब चल रहा है, यानी कि बहुत बैलेंस वे में चल रहा है, वो किसी की तरफ पक्ष लेता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, जबकि चीन किसकी तरफ, रूस की तरफ झुका हुआ है। इससे स्पष्ट है कि भारत ने कभी आक्रमण की निंदा नहीं की है, लेकिन अगर कोई बूचा नरसंहार की एक बात है उसने उसका विरोध किया था। और सबसे प्रमुख, भारत के राष्ट्र प्रधानमंत्री ने जो रूस के राष्ट्रपति से फोन पे जब बात की थी सितंबर 2022 में, तो प्रधानमंत्री ने मोदी ने पुतिन से कहा था कि यह युद्ध का युग नहीं है। और ये बात उस समय सितंबर में जो बाली में जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ था उसमें भी ये बात आई थी। 2023 के सितंबर में जब भारत में जी ट्वेंटी सेवन का सम्मेलन, जी ट्वेंटी का सम्मेलन हुआ था जिसकी अध्यक्षता भारत की थी, उसमें भी ये बात आई थी। और कहीं ना कहीं ये सारी चीजें मानती है कि भारत एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। तो अब देखते हैं कि रूस-यूक्रेन युद्ध को शांत करने में भारत की क्या भूमिका है, यानी भारत ये भूमिका क्या है, क्यों निभाना चाहता है और उससे भारत को क्या लाभ होगा, जो हमें जानना ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो देखिए, रूस-यूक्रेन युद्ध की शुरुआत के बाद से ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति पुतिन के साथ कम से कम पांच बार और राष्ट्रपति जेलेंस्की के साथ कम से कम चार बार फोन पर बात की है। ठीक है, यानी कि उनकी बातचीत चलती रहती है और उन्होंने बहुपक्षीय शिखर सम्मेलनों के इतर भी दोनों नेताओं से व्यक्तिगत रूप से मुलाकात की है, यानी दोनों नेताओं के साथ संबंध उनके बेहतर हैं। और भारत सरकार खुद भी चाहती है कि किसी शांति प्रक्रिया के समर्थक रूप में अपने को पेश किया जाए। देखिए, भारत सरकार ने खुद को किसी भी शांति प्रक्रिया के समर्थक रूप में पेश किया है और यह भूमिका निभाने को तैयार है। भारत का मानना है कि उसे दुनिया में एक गैर पक्षपातपूर्ण खिलाड़ी होने की विश्वसनीयता प्राप्त है, यानी भारत का मानना है कि वो किसी पक्ष में नहीं है, ये दोनों पक्ष उसको मानते हैं। और यह अगर भारत कर लेता है तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में चूंकि भारत स्थायी सदस्यता चाहता है, ऐसे में एक महत्वपूर्ण समस्या है, चुनौती है। अगर इसमें भारत महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर देता है तो इससे यह साबित हो जाएगा कि भारत नैतिक दृष्टि से और अन्य पहलू से संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के जो उसकी दावेदारिता है वो और ज्यादा मजबूत हो जाएगी। ठीक है, तो इसलिए भारत ये खुद भी चाहता है कि इस, इसमें हिस्सेदारी ली जाए और इस शांति प्रक्रिया को की जाए। एक तो चलो ये कूटनीतिक और ये नैतिक और सुरक्षा परिषद और डिप्लोमेटिक है ये, साथ ही में ये युद्ध शांत हो जाने के कारण जो है कई सारे जो अर्थव्यवस्था के संदर्भ में चुनौतियां दिखाई दे रही हैं, वह चुनौतियां भी समाप्त होना शुरू हो जाएंगी। और यूरोप में अगर फिर से विकास आता है तो भारत का जो निर्यात है वह बढ़िया से जो है यूरोप की तरफ होने लगेगा और उसमें भी वृद्धि होगी। तो कई सारे पहलू होते हैं डिप्लोमेसी में, कहीं पे निगाहें, कहीं पे निशाना होता है। तो एक तो नाम भी होगा, दो उसके देश करीब भी आएंगे और साथ ही में इसके अर्थ भारतीय अर्थव्यवस्था सहित वैश्विक अर्थव्यवस्था पर भी सकारात्मक परिणाम दिखाई दे सकता है। जहां तक अगला हमारा समाचार है, ये ऐसा समाचार है जो प्रदूषण वाला यानी इन्वायरमेंट इकोलॉजी और थोड़ा साइंस का मैटर भी इसमें है। साइंस बहुत ज्यादा नहीं है, आज के समाचार पत्र द हिंदू में ये था कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस या भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु जो शीर्ष शीर्षस्थ संस्थान है वैज्ञानिक क्षेत्र में, वहां के एक प्रोफेसर बोस हैं, उनकी अध्यक्षता में शोधकर्ताओं की एक टीम ने एक ऐसा हाइड्रोजेल बनाया है जो पानी में घुलनशील माइक्रोप्लास्टिक को एब्जॉर्ब 95 टू 93 टू 95% तक एब्जॉर्ब कर सकते हैं। आ, कम से कम चार से पांच बार इस्तेमाल किया जा सकता है और इसके जरिए जो माइक्रोप्लास्टिक जो मानव के स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचाता है उसकी समस्या को हल किया जा सकता है। ठीक है, तो आइए देखते हैं चर्चा में क्यों है, थोड़ा देख लीजिए, जैसे ये पिक्चर को ही देख लीजिए। तो यहाँ से ये माइक्रोप्लास्टिक है, ये सब यहाँ से आता है और किसमें, जलीय जीवों में भी जाता है और यहाँ से मनुष्य के अंदर भी जाता है। और लेकिन ये जो बनाया गया है ये हाइड्रोजेल, वह अल्ट्रावायलेट किरणों के साथ इस जो माइक्रोप्लास्टिक है उसको 95 टू 93 परसेंट तक नष्ट करने में सक्षम होके माइक्रोप्लास्टिक की समस्या को से जुड़ा हुआ जो प्रदूषण है उसको दूर करने में सक्षम है। ठीक है, तो चर्चा में क्यों है? क्योंकि अभी बताए हैं कि भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु के हैं, इसके शोधकर्ताओं ने पानी से माइक्रोप्लास्टिक हटाने के लिए एक टिकाऊ सस्टेनेबल हाइड्रोजेल डिजाइन किया है। देखिए, हाइड्रोजेल एक पॉलीमर होता है जो पानी को एब्जॉर्ब करता है, पानी में डालने पर सूख जाता है। जैसे डायपर वाइपर जो होता है ना बच्चों का, उसमें भी जो ऐसा ही हाइड्रोजेल ही होता है, वो पानी को सोख लेता है। तो इसी तरह का ये डिजाइन किया है और आईएसए के अनुसार माइक्रोप्लास्टिक स्वास्थ्य के लिए एक बड़ा खतरा है, क्योंकि ये छोटे प्लास्टिक अवशेष हमारे द्वारा पीने वाले पानी के माध्यम से हमारे शरीर में प्रवेश कर सकते हैं और बीमारियों का खतरा बढ़ा सकते हैं। ऐसे में अगर इनको हम अपने पानी से हटा सकते हैं तो ये हमारे स्वास्थ्य को तो ठीक करते ही करते हैं, साथ ही में इनसे होने वाला जो बहुत बड़ा प्रदूषण है उसको दूर कर दिया जा सकता है। तो आइए थोड़ा सा देखते हैं कि माइक्रोप्लास्टिक होता क्या है। तो देखिए, माइक्रोप्लास्टिक प्लास्टिक का वो जो माइक्रो लेवल पे बहुत छोटा कण होता है जिससे प्लास्टिक बना होता है, और ये देखा जाए तो पानी में कैसे या कहाँ से कैसे तैयार होता है, तो ये जो टूट फूट होती है, जो प्लास्टिक यूज करते हैं उसके कारण जो टूट फूट होती है, जो सोलर रेडिएशन होता है या पानी के साथ जो अपक्रिया होती है, उसके कारण ये माइक्रोप्लास्टिक बदल जाता है। और ये उस प्लास्टिक से ज़्यादा नुकसान होता है क्योंकि ये पानी के साथ हमारे शरीर में भी जाता है, ये फिल्टर में भी नहीं आता है या ज़्यादातर फिल्टर को चोक कर देता है या उसको नहीं कर पाते हैं। और साथ ही अगर जो सी फूड या इस तरह के फूड खा रहे हैं उनके जरिए भी फिर से हमारे शरीर में ये पहुंच सकता है। तो ये एक तो हमारे स्वास्थ्य को लेकर नुकसान पहुंचाता है, दूसरे ये बड़ा जलीय प्रदूषण का भी कारण होता है। ठीक है, तो आइए चलिए देखते हैं कि माइक्रोप्लास्टिक जो है मानव स्वास्थ्य के लिए एक बड़ा खतरा है। ये छोटे प्लास्टिक अवशेष हमारे द्वारा पीने वाले पानी के माध्यम से हमारे शरीर में प्रवेश कर सकते हैं और बीमारियों का खतरा बढ़ा देते हैं। ये पर्यावरणीय खतरा भी है, यहाँ तक कि ध्रुवीय बर्फ की चोटियों और गहरे समुद्र की खाइयों जैसे दूर दराज के क्षेत्रों में भी पाए जाते हैं। वे जलीय स्थलीय जीवन को खतरे में डालते हैं। ठीक है, और अधिकांश जो माइक्रोप्लास्टिक होते हैं वो घरेलू प्लास्टिक, देखिए अधिकांश माइक्रोप्लास्टिक घरेलू प्लास्टिक और फाइबर के अधूरे टूटने का उत्पाद होते हैं। और जो वातावरण में दिखा जाता है उसमें दो सबसे आम माइक्रोप्लास्टिक होते हैं, पॉलीविनाइल क्लोराइड या जिसे पीवीसी बोलते हैं, पॉलीविनाइल क्लोराइड जिससे प्लास्टिक प्लास्टिक पाइप आदि बनती है, और दूसरा है पॉलीप्रोपिलीन। ये एक तरह से कार्बनिक पॉलीमर होता है जिससे जो पैक्ड फूड होते हैं उनके लिए जो तैयार किया जाता है, और ये दो बहुत बड़े पैमाने पे जो है यूज किए जाते हैं। और जो ये जेल बन रहा है, जो हाइड्रोजेल बनाया गया है, इन दोनों के लिए, इनके लिए 55% और इसके लिए जो है 93% जो है कारगर रहा है। ठीक है, तो माइक्रोप्लास्टिक को नष्ट करने हेतु नया हाइड्रोजेल डिजाइन क्यों किया गया या उसकी आवश्यकता क्यों पड़ी? तो IISc देखिए, शोधकर्ताओं ने इस उभरते प्रदूषक से निपटने के लिए पानी से माइक्रोप्लास्टिक को हटाने के लिए एक टिकाऊ हाइड्रोजेल डिजाइन किया है। ठीक है, ये अनोखा आपस में जुड़ा हुआ पॉलीमर है, नेटवर्क है जो दूषित पदार्थों को बांध सकता है और अल्ट्रावायलेट प्रकाश विकिरण का उपयोग करके इन्हें नष्ट कर सकता है। यानी ये ऐसी पॉलीमर है, ये एक्चुअल में तीन लेयर के पॉलीमर्स हैं जो इस तरह के जो माइक्रोप्लास्टिक है उनको एब्जॉर्ब कर लेता है और उसमें जो अल्ट्रावायलेट प्रकाश को एब्जॉर्ब करके इन्हें नष्ट कर देने की क्षमता पाई जाती है। ठीक है, जैसे देखिए इसमें जो माइक्रोप्लास्टिक को हटाने के लिए पहले फिल्टरिंग झिल्लियों का उपयोग करना किया, लेकिन उसमें छोटे कण अवरुद्ध तो हो सकते थे लेकिन वो टिकाऊ नहीं थे, उन्हें बार-बार बदलना पड़ता था। ऐसे में प्रोफेसर सूर्यसारथी बोस के नेतृत्व वाली संस्थान ने एक थ्री डी हाइड्रोजल की ओर रुख करने का फैसला किया। थ्री डी मतलब ये तीन स्तरीय इसमें झिल्ली होती है। विशेषताएं या महत्व देखें तो IISc द्वारा विकसित नवीन हाइड्रोजल में तीन अलग-अलग पॉलीमर परतें होती हैं, जिसमें चिटोसन होता है, पॉलीविनाइल अल्कोहल होता है और पॉलीएथिलीन का एक साथ जुड़े हुए होते हैं, जो एक इंटरपेनिट्रेटिंग पॉलीमर नेटवर्क आर्किटेक्चर बनाते हैं। यानी एक साथ वो एक तरह से इंटरपेनिट्रेटर नेटवर्क बनाते हैं, एक मैट्रिक्स बनाते हैं और इस मैट्रिक्स को कॉपर सब्स्टिट्यूट पॉलीऑक्सोमेलेट या CuPOM नामक सामग्री से नैनो क्लस्टर के साथ जोड़ा जाता है। ये नैनो क्लस्टर उत्प्रेरक हैं जो माइक्रोप्लास्टिक को नष्ट करने के लिए यूवी प्रकाश का उपयोग करते हैं। यानी कि इनके जरिए वो प्लास्टिक सीखे माइक्रोप्लास्टिक को एब्जॉर्ब करके वो इकट्ठा कर लेते हैं और ये जो CuPOM है इसके तहत जो है वो अल्ट्रावायलेट वेव को जो है एब्जॉर्ब करता है और अल्ट्रावायलेट वेव के द्वारा इस प्लास्टिक माइक्रोप्लास्टिक को नष्ट किया जा सकता है। और ये पॉलीमर और नैनो क्लस्टर के संयोग से एक मजबूत हाइड्रोजेल बना जिसने बड़ी मात्रा में माइक्रोप्लास्टिक को सोखने और नष्ट करने का जो है में भूमिका निभाई। और दो सबसे महत्वपूर्ण माइक्रोप्लास्टिक पॉलीविनाइल क्लोराइड और पॉलीप्रोपनाइल को लगभग पंचानवे परसेंट से तिरानवे परसेंट तक नष्ट कर दिया। ठीक है, तो ये एक तरह से ऐसा है। सबसे बड़ी बात यह है कि इसके जरिए आप बार-बार यानी कम से कम जो है पांच बार जो है, चार से पांच बार जो है इसका इस्तेमाल, देखिए यह नया हाइड्रोजेल प्रभावकारिता के महत्वपूर्ण नुकसान के बिना माइक्रोप्लास्टिक हटाने के पांच चक्र, पांच साइकिल तक इसका प्रयोग कर सकते हैं। और हालांकि उतना डिटेल जाने की जरूरत नहीं है, इसके बाद भी इसका इस्तेमाल कुछ और अशुद्धियां पानी के निकालने के लिए किया जा सकता है, लेकिन ये पांच बार ये प्रयोग किए जा सकते हैं। ऐसे में ये हमारे लिए सस्टेनेबल प्रयोग हो सकते हैं और इस वजह से IISc के शोधकर्ताएं अब इसके साथ ऐसे उपकरण डिजाइन करना चाह रहे हैं जो बड़े पैमाने पर पानी को साफ करने, यानी जो पानी के स्रोत हैं उनको, तालाब है, नदी है, उनको साफ करके जो है उनसे जो है माइक्रोप्लास्टिक निकालने के लिए जो है तैयारी कर रहे हैं। ये हमारे लिए थोड़ी सी जानकारी रही है। आइए अब इन पे जुड़े हुए पांच क्वेश्चन को सिर्फ देख लेते हैं। पहला है, रूस-यूक्रेन युद्ध के संदर्भ में स्विट्जरलैंड की शांति पहल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। स्विट्जरलैंड स्विट्जरलैंड अप्रैल माह के अंत में बर्जनस्टॉक में रूस-यूक्रेन युद्ध के संदर्भ में एक शांति सम्मेलन की मेजबानी करने वाला है। दूसरा, स्विट्जरलैंड चाहता है कि भारत इस सम्मेलन में भाग ले। ये दो कथन है, इनसे जो है चार विकल्प है, केवल वन, केवल दो, एक और दो दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं, आपको हल करना है। दूसरा है, स्विट्जरलैंड का अंतर्राष्ट्रीय संघर्षों के में मध्यस्थता का इतिहास रहा है। वह निम्नलिखित किस किन संघर्षों की मध्यस्थता कर चुका है? सऊदी अरब और ईरान के बीच, श्रीलंका सरकार और liberation tiger of Tamil Eelam के बीच, रूस और जॉर्जिया के बीच, उपयुक्त सभी में। तो आप डिटेल में अगर देखे होंगे तो ये जान जाएंगे। तीसरा है, रूस-यूक्रेन युद्ध को शांत करने में भारत की भूमिका के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत को शांति सम्मेलन में भाग लेते देखना यूक्रेन के लिए महत्वपूर्ण होगा। भारत सरकार ने खुद को किसी भी शांति प्रक्रिया के समर्थक के रूप में पेश किया है और यह भूमिका निभाने को वो तैयार है। ठीक है, इसमें जो दो कथन है उसमें एक है, दो है, एक और दो दोनों सही है और उपयुक्त में से कोई सही नहीं है, ये आपको चुनना है। चौथा जो प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहे माइक्रोप्लास्टिक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये छोटे प्लास्टिक अवशेष हमारे द्वारा पीने वाले पानी के माध्यम से हमारे शरीर में प्रवेश कर सकते हैं और बीमारियों का खतरा बढ़ा सकते हैं। दूसरा है स्टेटमेंट, वातावरण में मौजूद दो सबसे आम माइक्रोप्लास्टिक पॉलीविनाइल क्लोराइड और पॉलीप्रोपाइनिल प्रोपाइनिल है। और ये दो स्टेटमेंट हैं, इनके साथ आपको चार विकल्प दिए गए हैं, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, जो अंतिम प्रश्न है हमारा वो यह है कि हाल ही में चर्चा में रहे पानी से माइक्रोप्लास्टिक हटाने के लिए नया हाइड्रोजेल डिजाइन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से कथन सही है है। ठीक है, यानी नीचे चार स्टेटमेंट दिए हैं, चार क्या बल्कि तीन स्टेटमेंट है और एक है उपयुक्त सभी सही कथन है। तो देखिए, पहला है IISc के शोधकर्ताओं ने इस नए डिजाइन को तैयार किया है। बी है नवीन हाइड नवीन हाइड्रोजेल में चार अलग अलग पॉलीमर परतें शामिल है। यह नया हाइड्रोजेल प्रभावकारिता के महत्वपूर्ण नुकसान के बिना माइक्रोप्लास्टिक हटाने के सैकड़ों चक्रों तक उपयोग किया जा सकता है और उपयुक्त सभी सही कथन है। ठीक है, तो आप इनको सॉल्व करिए, इन प्रश्नों के खुद से पहले सॉल्व कर लीजिएगा। हालांकि पीडीएफ में इनके आंसर आपको मिल जाएंगे, सरल ही प्रश्न रखे गए हैं, आप देखेंगे तो आपको सॉल्व करेंगे तो आ ही जाएगा। चलिए आज के लिए इतना ही। बाकी कोई भी प्रश्न रहे तो आप पूछ सकते हैं। पीडीएफ के साथ आप अपने को इस वीडियो और पीडीएफ मिला के आप अपने नोट्स बनाते रहिए। कोई प्रश्न हो तो पूछते रहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए। चलिए नमस्कार, धन्यवाद।